नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Indian Flying के आज की इस नई अपडेट में। आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं कि एयरलाइंस और ट्रैवल से कौन-कौन सी बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। पहली बड़ी खबर की जानकारी यहाँ पर इंटरनेशनल फ़्लाइटों को लेकर जान लेते हैं। आपको बता दें कि ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए अभी भी पूरी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें कैंसिल हो रही है। बीते कल की रिपोर्ट के अनुसार अकेले अमेरिका में तकरीबन 2200 फ़्लाइटें कैंसिल की गई हैं और पूरी दुनिया में 3800 से अधिक फ़्लाइटों को कैंसिल किया जा चुका है। हम आपको बता दें कि क्रिसमस के बाद से ही यहां पर फ़्लाइटों के ऊपर असर देखा जा रहा है और अब तक टोटल 25,000 से अधिक फ़्लाइटों को कैंसिल किया जा चुका है। फ्रेंड्स, अगली अपडेट यहाँ पर दिल्ली और Mumbai Airport से सामने आ रही है। आपको बता दें कि यहाँ पर वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट की तरफ से एक नया अनाउंसमेंट निकाला गया है, जिसके तहत अब दिल्ली और मुंबई से लिमिटेड फ़्लाइटों को ही वेस्ट बंगाल में ऑपरेट करने की परमिशन दी गई है। जी दोस्तों, यहाँ पर केवल सोमवार और शुक्रवार को ही दिल्ली या फिर मुंबई से Kolkata Airport या फिर वेस्ट बंगाल में जितने भी Airport हैं उन सभी Airport पर फ़्लाइटों को ऑपरेट किया जाएगा। इसके अलावा सप्ताह के बाकी दिनों में कोई भी फ़्लाइट दिल्ली या फिर मुंबई से वेस्ट बंगाल के लिए ऑपरेट नहीं की जाएगी। वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट की तरफ से ये जो नियम है 5 जनवरी से लागू कर दिया गया है। 5 जनवरी के बाद दिल्ली और मुंबई से वेस्ट बंगाल के लिए फ़्लाइटें जो हैं लिमिटेड तौर पर ही ऑपरेट की जाएगी। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि अभी तक भारत में फ़्लाइटों के ऊपर Restriction केवल वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट की तरफ से लागू किया गया है। इसके अलावा अभी भी भारत में जितनी भी फ़्लाइटें हैं उन फ़्लाइटों को नॉर्मल बेसिस पर ही ऑपरेट किया जा रहा है। लेकिन यदि भारत में कोरोना वायरस के केसेस और तेज़ी से फैलते हैं तो इस तरीके का Restriction भारत के दूसरे राज्य भी ले सकते हैं। फिलहाल के लिए ये Restriction केवल वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट ने अभी लगाया हुआ है। फ्रेंड्स, अगली खबर यहाँ पर विस्तारा एयरलाइंस से सामने आ रही है। विस्तारा एयरलाइंस जो कि भारत की एक full service carrier airlines company है। आपको बता दें कि विस्तारा एयरलाइंस में नए सीईओ की अपॉइंटमेंट की गई है। नए सीईओ यहाँ पर विनोद कन्नन को बनाया गया है। जी हाँ दोस्तों, विनोद कन्नन इससे पहले विस्तारा में चीफ कमर्शियल ऑफिसर के पोजीशन पे थे। अब इनको प्रमोट करके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बना दिया गया है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और अगली अपडेट यहाँ पर इंडिगो से ले लेते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि इंडिगो एयरलाइंस की तरफ से यहाँ पर जानकारी शेयर की गई है कि ख़राब मौसम के चलते वो बनारस Airport पर अपनी फ़्लाइटों को समय पर ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं। इसकी जानकारी उन्होंने अपने Twitter हैंडल अकाउंट से ट्वीट करके दी है। इसके अलावा एक और अपडेट यहाँ पर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जान लेते हैं। आपको बता दें कि पीएम मोदी जो है मणिपुर में कई सारे प्रोजेक्ट का इनॉग्रेशन करने वाले हैं। टोटल इस समय मणिपुर में 4,800 रुपये तक का प्रोजेक्ट का इनॉग्रेशन होने वाला है। इसके साथ साथ यहाँ पर पीएम मोदी जो है मणिपुर में एक नया टर्मिनल बिल्डिंग का भी इनॉग्रेशन करेंगे, जहाँ से अब रेगुलर बेसिस पर फ़्लाइटों को ऑपरेट किया जाएगा और मणिपुर को भारत के सभी राज्यों से जोड़ा जाएगा। पीएम मोदी के द्वारा ये इनॉग्रेशन 4 जनवरी को होने वाला है।
इसके अलावा यहाँ पर भारत में कोरोना वायरस केसेस के बारे में जानकारी ले लें तो इस समय भारत के दो राज्य हैं जहाँ पर कोरोना वायरस काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। पहले नंबर पर यहाँ पर महाराष्ट्र है, जहाँ पर बीते कल टोटल ग्यारह हज़ार आठ सौ सतहत्तर नए कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट किए गए हैं। इसके अलावा 50 ओमिक्रॉन के भी इन्फेक्शन पाए गए हैं। आपको बता दें कि दूसरे नंबर पर यहाँ पर दिल्ली का नंबर आता है। दिल्ली में भी बीते कल तीन हज़ार एक सौ चौरानवे नए कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट किए गए हैं और इस समय सबसे ज़्यादा जो तेज़ी से कोरोना वायरस फैल रहा है वो दिल्ली राज्य है, जहां पर दिल्ली में कोरोना वायरस का पॉजिटिव रेट 4.59% है। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए हालात को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अब वर्चुअल हेयरिंग शुरू कर दी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट 3 जनवरी के बाद अपने सारे काम वर्चुअल मीटिंग के जरिए करने वाला है।
इसके अलावा फ्रेंड्स अगली अपडेट उन सभी लोगों को लेकर जान लेते हैं जो लोग भी इस समय डोमेस्टिक फ़्लाइटों से Travel करने वाले हैं। जैसे कि यदि आप भारत के एक राज्य से दूसरे राज्य में Travel करते हैं तो आपको अब अपने साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर Travel करना कंपलसरी है। यदि आप यहाँ पर फुली वैक्सीनेटेड हैं तो आप अपना वैक्सीन सर्टिफिकेट ले सकते हैं, लेकिन यदि आप फुली वैक्सीनेटेड नहीं हैं तो ऐसे हालात में आपके पास कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट होना बेहद ज़रूरी है और जो कि बहत्तर घंटे से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। इसकी और डिटेल जानकारी के लिए आप अपनी एयरलाइंस कंपनी से संपर्क कर सकते हैं। जिस एयरलाइंस कंपनी से आप Travel करने वाले हैं उनसे अवश्य ही लेटेस्ट ट्रैवल नियमों के बारे में जानकारी ले लें। इन सब के अलावा फ्रेंड्स एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट, कई सारे लोगों के सवाल आ रहे थे अलग अलग कंट्रियों को लेकर ट्रैवल नियम के बारे में, सो उसको लेकर हमने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है जिसमें आपके ज़्यादातर पूछे गए सवालों के जवाब हमने उस वीडियो में दे दिया है। उस वीडियो का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर देंगे। इसके अलावा आप वो वीडियो वीडियो सेक्शन में जाकर भी देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये थी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। आप सभी लोगों के लिए इन खबरों को लाने में बहुत मेहनत लगती है। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है, काम की लगती है तो इसको एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।